यदि आपने भी भारतीय स्टेट बैंक में अपना एक PPF खाता खोल रखा है तो हो सकता है कि आप अपने PPF खाते में पैसे जमा करने के लिए बैंक के चक्कर लगाते होंगे, लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं करना पड़ेगा। घर बैठे बैठे आप अपने मोबाइल से ही अपने PPF Account में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी मात्र दो मिनट के अंदर। वैसे तो PPF खाते में online पैसे ट्रांसफ़र करने के कई तरीके हैं, लेकिन आज हम लोग बिल्कुल आसान तरीके की बात करेंगे। यानी यदि आप अपने मोबाइल में Yono SBI application का यूज़ करते हैं तो Yono SBI application के ज़रिए ही आप अपने PPF खाते में मात्र एक से दो मिनट के अंदर ही पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल में Yono SBI application को ओपन कर लेंगे। देखिए, हो सकता है कि कुछ लोगों को Yono SBI का होम पेज कुछ अलग दिखाई दे, क्योंकि अभी हाल ही फिलहाल में Yono SBI home page पूरी तरह से चेंज हो गया है। अब यहाँ पर हम एम पिन के जरिए Yono SBI में लॉगिन हो जाते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पर Yono SBI application में लॉगिन हो चुका हूँ। वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर अपने PPF खाते में पैसे जमा करना है। तो इसके लिए यहाँ देखिए एक ऑप्शन है योनो पे, इस पर क्लिक करेंगे। फिर से यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं, जिनमें से यहाँ देखिए एक ऑप्शन है bank account transfer to own या अदर अकाउंट, इसमें क्लिक करेंगे। जिस PPF खाते में आप पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो PPF खाता यदि आप ही के नाम से है तो यहाँ जो लिखा है ऑन अकाउंट्स, इसमें क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे मेरे टोटल चार अकाउंट शो हो रहे हैं। ये जो ऊपर वाले दो अकाउंट हैं, ये दोनों ही अकाउंट मेरे सेविंग अकाउंट है, और जो तीसरा अकाउंट है अदर डिपॉजिट अकाउंट, ये है मेरा PPF खाता, और ये लास्ट वाला है ये है मेरा लोन अकाउंट। हमें यहाँ पर अपने PPF खाते में पैसे जमा करना है, तो इसके लिए हम यहाँ से अपने PPF खाते को सिलेक्ट करेंगे। ये है हमारा PPF खाता और नीचे दिया है पेइंग फ्रॉम, जो कि हमारा सेविंग अकाउंट है। यहाँ पे एक डाउन एरो दिया है, यदि हम इसमें क्लिक करेंगे तो हमारे जितने भी सेविंग अकाउंट होंगे वो सभी सेविंग अकाउंट यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो यहाँ से हमें उस खाते को सेलेक्ट करना है जिस खाते से हमें पैसे डेबिट कराना है। तो मैं इस पहले वाले अकाउंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेरे इस अकाउंट का बैलेंस शो हो रहा है इक्यावन हज़ार नौ सौ चौंतीस रुपये पचास पैसा। यहाँ लिखा है अमाउंट, तो PPF खाते में हमें जितना पैसा जमा करना है उतना अमाउंट यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि मैं यहाँ कर रहा हूँ पाँच हज़ार रुपया। यहाँ नीचे दिया है सेलेक्ट पर्पज, इसमें क्लिक करेंगे। ये जो हम पेमेंट कर रहे हैं किस उद्देश्य से कर रहे हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं कर रहा हूँ डिपॉजिट और इन्वेस्टमेंट, इसे मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ सबसे नीचे दाहिने कोने में दिया है नेक्स्ट, इस पर क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक बार कंफर्मेशन के लिए आ गया है। तो हमें यहाँ पे अपना PPF खाता चेक करना है कि जिस खाते में हम पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो खाता यही है, और जिस खाते से हमें पैसे डेबिट कराना है वो खाता भी सही है। जितना अमाउंट ट्रांसफ़र करना है वो अमाउंट यहाँ पे है। अब सबसे नीचे दिया है कंफर्म, इस पर क्लिक करेंगे।
तो देखिए, हमें मात्र इतना ही करना है और हमारे PPF खाते में पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र हो चुके हैं। ये हमारा सेविंग अकाउंट और इसका बैलेंस देखिए अभी कट गया है। अब चलिए ओके पे क्लिक करते हैं और अपने PPF खाता को ओपन करके दिखाता हूँ कि हमारे PPF खाते में पैसे ट्रांसफ़र हुए हैं कि नहीं। तो यहाँ सबसे ऊपर दिया है अकाउंट्स, इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ दिया है माई डिपॉजिट, इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ पर कई ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिनमें से ये लास्ट वाला है अदर डिपॉजिट, इसमें क्लिक करेंगे। देखिए ये हमारा PPF खाता और इसका अकाउंट बैलेंस हो रहा है तीन लाख पंद्रह हज़ार सात सौ चौवन रुपया। यदि हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं, ये हमारा PPF खाता और हमारे इस PPF खाते में पाँच मई 2023 को यानी आज की डेट में पाँच हज़ार रुपये डिपॉजिट हुए हैं। यहाँ पर एक और टिप्स मैं आप लोगों को देना चाहूँगा, जब भी आप अपने PPF खाते में पैसे जमा करते हैं तो एक तारीख से पाँच तारीख के बीच में जमा कीजिए। जब आप अपने PPF खाते में एक तारीख से पाँच तारीख के बीच में पैसे जमा करेंगे, उस पैसे पे पूरे महीने का इंटरेस्ट मिलेगा। यदि पाँच तारीख के बाद जमा करते हैं, जैसे कि छः सात आठ नौ दस, मतलब पाँच तारीख के बाद जब भी आप जमा करेंगे तो उस पैसे पे उस महीने ब्याज नहीं मिलेगा, अगले महीने से ब्याज मिलेगा। तो इस बात का आपको खास ध्यान देना है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप लोग भी घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से ही YonoSBI के जरिए मात्र एक से दो मिनट के अंदर अपने PPF खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक के चक्कर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। तो उम्मीद है ये video आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और knowledge वाली video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।